हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू सिंपल रेसिपीज मैं हूँ शिखाश्री वास्ता और आज मैं आपके लिए कर आई हूँ दो मिनिट में और दो कोई इंग्रीडियंट से बनने वाले बहुत ही तेस्टी एंड सॉफ्ट मग केक की रेसिपी जब ही बच्चों का मग केक खा अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और भी रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कर लिजिए तो यह जो मक के खम बनाएंगे वहम बनाएंगे बिस्किट से तो मैंने यहां और बाउंस बिस्किट ले लिए हैं कोई भी चैप्लेट फ्लेवर का क्रीम वाला बिस्किट आप ले सकते हैं तो मैंने आपर यह फाइब रुपीज वाले फाइब पैकेट्स ले लिए हैं तो इन सब ही को मैं एक जार में ले ले लेती हूँ और हम इनको ग्राइन कर लेंगे तो यह देखिए ग्राइन कर चुके हैं नेक्स्ट आप यहां पर आधा कब दूद आट कर रही हूँ दो इंग्रीजिएंट्स मतलब दो ही इंग्रीजिएंट्स बस हम बिस्किट और दूद के लावा इसमें कुछ भी आट नहीं करेंगे और फिर से इसको एक बार ग्राइन कर लिया है मैंने तो यह देखिए इस तरह का बैटर बनके रेडी हुआ है बैटर अभी थोड़ा थीक लग रहा है हमको फ्लोईंग कंसिस्टेंसी का बैटर चाहिए तो मैं अभी इसमें दो से तीन टेबल स्पून दूद और एट कर दे लिएथे हैं ताकिसी दोद और बिस्कुट अची तरह से मिक्स ओके बढ़िया थो त्यों देखिए तो बैटर बनके रेडी हो चुका है मैं आपको दिखाती हुआ इसकी कंसिस्टेंसी तो यह देखिए ऐसा बैटर हमें चाहिए 1000 अगओ यह देखिय ऐaden हरक म हमारे माइक् वो नॉर्मल मग है और इन दोनों को ही हम ग्रीस कर लेते हैं ओईल से या बटर से आप चाहें तो बटर से ग्रीस कर ले और हमारा बैटल हम दोनों मग में पोर कर देते हैं और अब हम मक को माइक्रोवेब में रख देते हैं और इनको दो मिनिट के लिए माइक्रोवेब कर लेते हैं उसके पहले हम थोड़ा सा टैप कर लेते हैं इनको हलका सा तो यह माइक्रोवेब में रख दिया मैंने इनको और ये दो मिनिट का टाइम में टगा दिया है तो दो मिनिट में ही हमारे मग केक बन के रेदी हो गए है ये दिखिए मैंने इसमें आधे कब से भी कम बैटर फिल किया था और ये कितने सारे फूल के ऊपर आ गए हैं अगर आप भी मग में डालें तो इसे साब से डालें कि यह बैटर जस्ट टपल हो जाएगा केक बनने के बाद इनको चेक कर के दिखाती हूँ मैं आपको यह देखिए निकली है ना एकदम क्लीन टूथपिक अब मैं आपको स्पून से निकाल के दिखाती हूँ दोनों यह मक्केक बहुत बढ़िया बने है तो यह देखिए बहुत ही बढ़िया मक्केक बन के रेडि हो गया है बच्चों को तो यह बहुत ही पसंद आने वाले हैं साथ ही बड़े भी इनको दो मिन पर बना कर एंजॉय कर सकते हैं बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है बहुत जल्दी और बहुत टेस्टी बन जाते हैं दूसरा वाला भी मैं आपको कट करके दिखाती हूं यह देखिए बहुत ही बड़ी आमक्यक बनके रेडी है ना अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मलगी लिए और इस दो मिनिट व वीडियो बड़ी